हेलो स्टूडेंट्स, Tayari Online में आप सबका स्वागत है। आज हम कक्षा 10 हिंदी पाठ्य पुस्तक स्पर्श का पहला अध्याय समझेंगे। पहला अध्याय कबीरदास जी का संकलन साखी है। बच्चों, अध्याय को समझने से पहले हम कबीरदास जी के बारे में संक्षेप से जान लेते हैं। कबीरदास जी का जन्म तेरह सौ अंठानवे यानी 1398 में काशी में हुआ था, काशी उत्तर प्रदेश में। इनके माता-पिता थे, माता-पिता नीरू और नीमा थे। नीरू और नीमा, जिन्होंने इनका लालन पालन किया था। कबीरदास जी के गुरु थे स्वामी रामानंद जी, जिनसे इन्होंने शिक्षा दीक्षा ग्रहण की थी। रामानंद जी ने ही कबीरदास जी को शिक्षा दीक्षा प्रदान किया था। कबीरदास जी की मृत्यु 1518 ईस्वी में बच्चों मगहर नामक जगह पे हो गई थी। मगहर में इनकी मृत्यु हो गई थी। कबीरदास जी के प्रिय शिष्य थे धर्मदास जी। धर्मदास जी ने कबीरदास जी की वाणियों का संग्रह किया बीजक में। बीजक में कबीरदास जी की वाणियों का संग्रह है। कबीरदास जी की वाणियों का संग्रह बीजक में है और धर्मदास जी ने इसे तीन भागों में विभाजित कर दिया। पहले भाग में था रमैनी। रमैनी का अर्थ होता है बच्चों रामायण। दूसरे भाग में उन्होंने रखा साखी को। साखी का अर्थ होता है साक्षी। और तीसरे भाग में उन्होंने रखा शब्द को। शब्द का अर्थ होता है बच्चों शब्द। अब हम कबीरदास जी के संकलन साखी के बारे में जानेंगे कि साखी का अर्थ क्या होता है। तो बच्चों, साखी का अर्थ होता है साक्षी। साक्षी यानी कि प्रमाण। और ये साक्षी शब्द जो है वो बच्चों, वो बना हुआ किससे है? तो ये बना हुआ है साक्ष्य शब्द से, यानी कि किसी भी बात का प्रमाण या साक्ष्य। बच्चों, साक्षी शब्द का अर्थ होता है प्रत्यक्ष ज्ञान, यानी वो ज्ञान जो गुरु क्या करता है, हमें प्रदान करता है, या हम कह सकते हैं जो ज्ञान गुरु के द्वारा प्रदान किया जाता है उसे हम प्रत्यक्ष ज्ञान कह सकते हैं। प्रमाण या प्रत्यक्ष ज्ञान कह सकते हैं हम साक्षी को। समझ गए होंगे आप। अब यहाँ देखिए, साक्षी शब्द का अर्थ भी हमें यहाँ पे बताया गया है, इसे आप ध्यान से देखें। कहा गया है साखी शब्द साक्षी शब्द का ही तद्भव रूप है।
अब यहाँ आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि जो साखी शब्द है वह किसका तद्भव रूप है। तो अगर आपने इसे ध्यान से सुना होगा या पढ़ा होगा तो आप अवश्य ही बता देंगे कि साखी शब्द साक्षी शब्द का तद्भव रूप है। और यहाँ ये भी पूछा जा सकता है कि साखी क्या है, तो साखी तद्भव है, और साक्षी क्या है, तो साक्षी बच्चों तत्सम है। आप तद्भव और तत्सम के बारे में जानते होंगे। तद्भव शब्द जो होता है वो बच्चों हिंदी का शब्द होता है और तत्सम शब्द जो होता है बच्चों वो संस्कृत का शब्द होता है जो हिंदी में हूबहू लिखा जाता है। अगली पंक्ति देखिए, साक्षी शब्द साक्ष्य से बना है। साक्षी शब्द किससे बना हुआ है? तो ये बना है साक्ष्य से, जिसका अर्थ होता है क्या? प्रत्यक्ष ज्ञान, जो मैंने अभी आपको यहाँ पे बताया है कि साक्षी शब्द का अर्थ होता है प्रमाण, या आप इसे कह सकते हैं प्रत्यक्ष ज्ञान। और यह ज्ञान किसके द्वारा प्रदान की जाती है? तो बच्चों यह ज्ञान गुरु अपने शिष्य को प्रदान करता है। साखी वस्तुतः क्या है? दोहा छंद है। साखी क्या है बच्चों? दोहा छंद है, जिसका लक्षण है तेरह और ग्यारह के विश्राम से चौबीस मात्रा में जगन है। प्रस्तुत पाठ की साखियां प्रमाण है कि सत्य साक्षी देता हुआ ही गुरु शिष्य को तत्व ज्ञान देता है। यह शिक्षा जितनी प्रभावपूर्ण है उतनी ही याद रह जाने योग्य। तो बच्चों आप समझ गए होंगे साखी शब्द का अर्थ। अब हम आगे बढ़ते हैं दोहे की तरफ। पहला दोहा है हमारा, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। बच्चों बहुत ही सरल शब्दों में कबीरदास जी ने इस दोहे को कहा है। उन्होंने कहा है ऐसी वाणी बोलिए। वाणी कैसी होनी चाहिए? यहाँ कबीरदास जी हमें समझा रहे हैं, वाणी ऐसी होनी चाहिए जिससे क्या हो जाए, मन का आपा खो जाए। आपा का अर्थ होता है बच्चों अहंकार। आपा का अर्थ होता है अहंकार, यानी हमें ऐसी वाणी बोलनी चाहिए जिससे हमारा अहंकार क्या हो जाए, समाप्त हो जाए। खोना, खोई का अर्थ होता है खोना, यानी समाप्त होना। आप यहाँ पे समाप्त होना भी समझ सकते हैं या खोना भी समझ सकते हैं। वहीं कह रहे हैं अपना तन शीतल करें औरन को सुख होए। वाणी ऐसी होनी चाहिए जिससे हमारा अहंकार खत्म हो जाए और अपना तन शीतल, यानी कि अपना शरीर भी क्या हो जाए, शीतल हो जाए और औरन को सुख हो, जिससे दूसरों को भी सुख हो और खुद को भी सुख प्राप्ति हो। तो यहाँ पे शीतल का अर्थ होता है बच्चों ठंडक।
वाणी ऐसी होनी चाहिए जिससे खुद को भी ठंडक महसूस हो और जो सुनने वाला है, श्रोता है, उसे भी मानसिक सुख की प्राप्ति हो। अब यहाँ देखिए, यहाँ इसका व्याख्या किया गया है, आप इसे ध्यान से देखें। पंक्ति में कबीरदास जी कहते हैं कि हमें ऐसी वाणी बोलनी चाहिए जो हमारे हृदय के अहंकार को मिटा दे, अर्थात जिसमें हमारा अहम ना झलकता हो, जो हमारे शरीर को भी ठंडक प्रदान करे तथा दूसरों को भी सुख प्रदान करे। अब इससे हमारा यह तात्पर्य है, हमारे तन को शीतलता प्रदान करे तथा सुनने वाले श्रोता को भी मानसिक सुख की प्राप्ति हो। तो बच्चों देखिए, कबीरदास जी ने कितने सरल शब्दों में ये इतनी महत्वपूर्ण बात को हमारे सामने दोहे के रूप में प्रकट किया है। अब हम दोहे में काव्य सौंदर्य, कला पक्ष, अलंकार, इन सब के बारे में जानेंगे। बच्चों अब हम जानेंगे दोहे का काव्य सौंदर्य क्या है। दोहे का काव्य सौंदर्य। तो बच्चों दोहे का काव्य सौंदर्य है वाणी की मधुरता। जो वाणी हमारे द्वारा बोली जाती है उसकी मधुरता, वाणी की मधुरता काव्य सौंदर्य है यहाँ पे। कला पक्ष देखते हैं बच्चों, कला पक्ष क्या है इस दोहे का। कला पक्ष है, इसमें किस किस अलंकार का प्रयोग किया गया है, इसकी भाषा कैसी है। तो बच्चों कला पक्ष है, इसमें अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। अनुप्रास अलंकार किसे कहते हैं बच्चों? अनुप्रास अलंकार उसे कहते हैं जिसमें व्यंजन वर्ण की आवृत्ति कई बार हो। आप ध्यान से देख सकते हैं यहाँ व्यंजन वर्ण की आवृत्ति कई बार की गई है। वाणी और बोलिए यानी कि व वर्ण की आवृत्ति यहाँ पे कई बार की गई है। तो ये जो हमारा दोहा है उस दोहे में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। वाणी और बोलिए। बच्चों दोहे की जो भाषा है वह भाषा सरल भाषा है, आप कह सकते हैं सहज और सरल। भाषा कैसी है दोहे की? दोहे की भाषा सहज और सरल भाषा का प्रयोग किया गया है इसमें, ताकि बहुत ही आसानी से उनकी बातों को हम समझ सकें कि कबीरदास जी हमें क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं। भाषा में बच्चों हम ये भी कह सकते हैं कि कबीरदास जी ने यहाँ सधुक्कड़ी भाषा का प्रयोग किया है। किस भाषा का प्रयोग किया? सधुक्कड़ी।
बच्चों, सधुक्कड़ी भाषा संतों की भाषा मानी जाती है, जो बहुत ही सहज और सरल होती है, जिसे बहुत ही आसानी से समझा जा सकता है। दूसरे दोहे में कबीरदास जी कहते हैं, कस्तूरी कुंडली बसै मृग ढूंढे बन माही, ऐसे घटी घटी राम हैं दुनिया देखे नाही। अब यहाँ भी देखिए कितनी सरल और सहज भाषा का प्रयोग किया गया है। कहते हैं कबीरदास जी, कस्तूरी कहाँ बसता है? कस्तूरी कुंडली में बसता है। बच्चों, कुंडली का अर्थ होता है नाभि। नाभि। तो यहाँ पे कबीरदास जी यही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि कस्तूरी कुंडली बसे। कस्तूरी कहाँ बसता है? कुंडली में। और मृग उसको कहाँ ढूंढता है? मृग उसे चारों तरफ ढूंढ रहा है। दूसरी पंक्ति में उन्होंने कहा है, ऐसे घटी घटी राम हैं दुनिया देखे नहीं। ऐसे ही ईश्वर सभी जगह हैं, लेकिन उन्हें हम नहीं देख पाते। हम उन्हें यहाँ वहाँ इधर उधर ढूंढते फिरते हैं। यहाँ देखिए व्याख्या में भी कहा गया है, कबीरदास जी उदाहरण द्वारा ईश्वर की महत्ता स्पष्ट करते हुए कहते हैं कि क्या कहते हैं? कहते हैं कस्तूरी तो हिरन की नाभि में स्थित होती है, परंतु वह उसे वन में ढूंढता फिरता है। अर्थात वह अपने अंदर बसी कस्तूरी को नहीं पहचान पाता। यही स्थिति किसकी है? मनुष्य की भी स्थिति यही है। ईश्वर तो प्रत्यक्ष प्रत्येक हृदय में निवास करता है और मनुष्य उसे इधर उधर ढूंढता फिरता है। अर्थात मनुष्य अपने भीतर ईश्वर को ना ढूंढकर उसे कहाँ ढूंढता है? उसे ढूंढता है बच्चों मंदिर और मस्जिद में। हम जानेंगे काव्य सौंदर्य के बारे में बच्चों। दोहे का काव्य सौंदर्य क्या है? तो बच्चों दोहे में काव्य सौंदर्य है, ईश्वर के निवास स्थान को बताया गया है। ईश्वर का निवास स्थान का, ईश्वर का निवास स्थान बच्चों हमारे हृदय में है। वह हमारे हृदय में वास करते हैं। ईश्वर का निवास स्थान हृदय है। उसके बाद उन्होंने उदाहरण दिया है मृग का। मृग का उदाहरण देकर के हमें समझाने की कोशिश की है कि हम भी मृग की तरह ही क्या करते हैं, हम भी मृग की तरह ही इधर उधर भटकते रहते हैं। किसकी तलाश में? ईश्वर की तलाश में। लेकिन ईश्वर कहाँ है? ईश्वर तो हमारे हृदय में है। जिस तरह कस्तूरी कहाँ है? हिरन के कुंडली में है, उसी तरह ईश्वर हमारे हृदय में है, ना कि इधर उधर। दोहे में कला पक्ष क्या क्या है ये हम जान लेते हैं।
तो बच्चों, सबसे पहले तो ये बताना चाहूँगी कि इसमें बहुत सहज और सरल भाषा का प्रयोग किया गया है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इसमें किस भाषा का प्रयोग किया गया है? सहज और सरल भाषा का। दूसरा, इसमें अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। मैंने आपको अनुप्रास अलंकार समझा दिया। अनुप्रास अलंकार किसे कहते हैं आप सब समझ गए होंगे। अनुप्रास अलंकार में व्यंजन वर्ण की आवृत्ति कई बार होती है। आप यहाँ ध्यान से देखिए तो इस दोहे में भी व्यंजन वर्ण की आवृत्ति कई बार की गई है। यहाँ आप ध्यान से देखिए बच्चों, यहाँ पे क वर्ण की आवृत्ति कई बार की गई है और द वर्ण की आवृत्ति कई बार की है। कस्तूरी कुंडली दुनिया देखें। तो बच्चों इसमें कलापक्ष, तो बच्चों इस दोहे में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है और यहाँ पे पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का भी प्रयोग किया गया है। बच्चों यहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का भी प्रयोग किया गया है। ये घटी घटी शब्द पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का शब्द है, घटी घटी। अब हम तीसरे दोहे को समझेंगे। तीसरे दोहे में कबीरदास जी कहते हैं, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखिया माही। बहुत ही सरल शब्दों में यहाँ पे कह रहे हैं कबीरदास जी, जब मैं था तब हरि नहीं। बच्चों यहाँ पे मैं शब्द जो है वह अहंकार को दर्शा रहा है। किसको दर्शा रहा है? अहंकार को। यानी कबीरदास जी कहते हैं जब मैं था तब हरि नहीं। जब हमारे हृदय में अहंकार का निवास था तब क्या नहीं थे? हरि नहीं थे। हरि यानी कि ईश्वर, हरि ईश्वर को, हरि शब्द जो है उससे ईश्वर को दर्शाया जा रहा है। यहाँ कबीरदास जी यही कह रहे हैं कि जब मैं था तब हरि नहीं, यानी जब हमारे मन में अहंकार भाव था तब ईश्वर नहीं थे। और उसके बाद कह रहे हैं अब हरि हैं मैं नाही, यानी कि अब हमारे अंदर ईश्वर हैं और अहंकार नहीं है। अहंकार क्या हो गया है? खत्म हो गया है। यानी कि ईश्वर के हमारे हृदय में निवास होने से अहंकार का क्या हो जाता है? विनाश हो जाता है। दूसरी पंक्ति, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। यहाँ बच्चों अंधियारा शब्द जो है उसका अर्थ है अज्ञान। यहाँ पे कबीरदास जी ने अंधियारा शब्द लिया है किस चीज़ के लिए? अज्ञान के लिए। यानी जब तक हमारे अंदर अज्ञान था हम ईश्वर को नहीं पहचान पा रहे थे, और जैसे ही हमारे अंदर ज्ञान की दीपक जली वैसे ही क्या हो गया? यह अज्ञान मिट गया। दीपक, यहाँ दीपक शब्द ज्ञान के लिए प्रयोग किया गया है।
दीपक शब्द का प्रयोग ज्ञान के लिए किया गया है। अब यहाँ देखिए दोहे का व्याख्या दिया हुआ है। व्याख्या है, कबीरदास जी कहते हैं कि जब मेरे अंदर अहंकार था तब तक मुझे ईश्वर की प्राप्ति नहीं हुई थी। अब जबकि मेरे अंदर का अहम मिट चुका है तब मुझे ईश्वर की प्राप्ति हो गई है। जब मैंने ज्ञान रूपी दीपक के दर्शन कर लिए तब अज्ञान रूपी अंधकार मिट गया। अर्थात अहम भाव को त्याग कर ही मनुष्य ईश्वर की प्राप्ति कर सकता है। यानी जब तक हमारे अंदर बच्चों अहम का भाव होगा तब तक ईश्वर की प्राप्ति हमें नहीं हो सकेगी। बच्चों, दोहे में काव्य सौंदर्य ईश्वर की प्राप्ति का उपाय है। आप यहाँ देख सकते हैं कबीरदास जी ने ईश्वर की प्राप्ति का उपाय बताया है इस दोहे में। ईश्वर कैसे प्राप्त होगा? अहम को खत्म करने से। जब तक हमारे अंदर अहम का वास होगा तब तक हमें ईश्वर की प्राप्ति नहीं होगी। अहम को जब तक हम नहीं छोड़ेंगे ईश्वर हमें नहीं मिलेंगे। और ईश्वर प्राप्ति के लिए अहम को ही बाधा माना गया है। अहम को क्या माना गया है? ईश्वर प्राप्ति में सबसे बड़ा बाधा, अहम बाधा है। कला पक्ष जान लेते हैं, दोहे का कला पक्ष क्या है। तो बच्चों, दोहे में कला पक्ष है। पहला है कि मैं शब्द अहंकार को बता रहा है। मैं शब्द दर्शाता है किसको? अहंकार को। और इसमें भी बच्चों अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। अनुप्रास अलंकार है इसमें भी। यहाँ देखिए हरि हैं, ह वर्ण की आवृत्ति कई बार हुई है, तो यहाँ ह वर्ण की आवृत्ति कई बार हो रही है और द वर्ण की आवृत्ति कई बार हो रही है, दीपक और देखिया। तो ये हो गया अनुप्रास अलंकार। प्रतीक के रूप में बच्चों अंधियारा का प्रयोग किया गया है। अंधियारा जो है वह दर्शाता है किसको? अज्ञान को। अज्ञान को दर्शाता है अंधियारा। प्रतीक के रूप में दूसरा शब्द लिया है बच्चों दीपक को। दीपक का अर्थ होता है ज्ञान। अगले दोहे को देखते हैं। चौथे दोहे में कबीरदास जी ने कहा है, सुखिया सब संसार है, खाए अरु सोबे, दुखिया दास कबीर है, जागे अरु रोबे। बहुत ही सरल शब्दों में यहाँ पे कबीरदास जी कह रहे हैं, सुखिया यानी कि सुखी। बच्चों, सुखिया शब्द का अर्थ होता है सुखी। सुखिया यानी सुखी। सुखी कौन है? सुखी है संसार। क्या करता है वो? खाता है और सोता है। खाए यानी कि खाना, सोबे यानी कि सोना। तो कबीरदास जी पहली पंक्ति में यही कह रहे हैं, सुखिया सब संसार है, खाए अरु सोबे, दुखिया दास कबीर हैं। दुखिया मतलब बच्चों दुखी। दुखिया का अर्थ होता है बच्चों दुखी। तो यहाँ दुखी कौन है? यहाँ दुखी हैं कबीरदास जी। कबीरदास जी क्या हैं? दुखी हैं। वो किस लिए दुखी हैं वो भी हम जानेंगे। दुखिया दास कबीर हैं, जागे अरु रोबे। दुखी कौन है? कबीरदास जी हैं। क्यों? जागते हैं और रोते हैं। क्यों जागते हैं? वो जागते हैं प्रभु के वियोग में। उन्हें कहीं भी चैन नहीं है। क्यों नहीं है? वे संसार की दशा को देखकर रोते हैं कि मनुष्य जो है वह चिंतनशील मनुष्य जो क्या कर रहा है? चैन की नींद सो रहा है, जो ईश्वर की भक्ति को छोड़ करके सिर्फ खाने और पीने में ही व्यस्त है, खाता पीता और सोता है, बस इतना ही काम करता है। इसीलिए कबीरदास जी दुखी हैं और कहते हैं, सुखिया सब संसार है, खाए अरु सोबे, दुखिया दास कबीर हैं, जागे अरु रोबे। अब यहाँ देखिए व्याख्या दिया हुआ है, व्याख्या को समझिए। कबीरदास जी कहते हैं कि यह संसार सुखी है क्योंकि यह केवल खाने और सोने का काम करता है, अर्थात सब प्रकार की चिंताओं से क्या है, परे है। उसे किसी प्रकार की चिंता नहीं है कि उसके जीवन में आगे क्या होगा। इनमें दुखी केवल कबीरदास जी हैं क्योंकि वे ही जागते और रोते हैं। अब यहाँ जागने और रोने का क्या आशय है ये देखिए। सांसारिक सुखों में व्यस्त रहने वाले व्यक्ति सुखपूर्वक समय व्यतीत करते हैं और जो प्रभु के वियोग में जागते रहते हैं उन्हें कहीं भी चैन नहीं मिलता। वे तो केवल संसार की दशा देखकर रोते हैं। चिंतनशील मनुष्य कभी भी चैन की नींद नहीं सो सकता। यहाँ कबीरदास जी कहते हैं कि जो चिंतनशील मनुष्य हैं, जो विचारशील है, जो हमेशा विचार करता रहता है, किसके लिए? अपने लिए नहीं, संसार के लिए सोचता है, दूसरों के लिए सोचता है, वह कभी भी चैन की नींद नहीं सोता है। तो इस दोहे के माध्यम से कबीरदास जी हमें यही समझाने की कोशिश कर रहे थे। बच्चों, इस दोहे का काव्य सौंदर्य जान लेते हैं। काव्य सौंदर्य इसमें क्या है? तो बच्चों, इस दोहे में काव्य सौंदर्य है चिंतन चिंतनशील मनुष्य की व्याकुलता। क्या है काव्य सौंदर्य? चिंतनशील मनुष्य की व्याकुलता, चिंतनशील मनुष्य व्याकुल है किसके लिए? उन लोगों के लिए जो अपने भविष्य के बारे में नहीं सोचते। तो ये आप ध्यान रखना कि दोहे का काव्य सौंदर्य है चिंतनशील मनुष्य की व्याकुलता। दोहे का कला पक्ष जान लेते हैं। तो बच्चों, दोहे का कला पक्ष है, पहले तो इसमें भाषा क्या है? सहज और सरल। सहज और सरल भाषा का प्रयोग किया है कबीरदास जी ने। दूसरा, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। अनुप्रास अलंकार मैंने आप लोगों को अनुप्रास अलंकार के बारे में पहले ही बता दिया था। इसमें व्यंजन वर्ण की आवृत्ति कई बार होती है। तो यहाँ देखिए, इसमें स वर्ण की आवृत्ति कई बार हुई है और द वर्ण की आवृत्ति कई बार हुई है। सुखिया सब संसार है, यहाँ स वर्ण की आवृत्ति है, दुखिया दास, तो यहाँ द वर्ण की आवृत्ति है। तो इस दोहे में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया है। सधुक्कड़ी भाषा का प्रयोग किया गया है। सधुक्कड़ी भाषा के बारे में पहले ही मैंने बताया था आपको। सधुक्कड़ी भाषा यानी कि साधु संतों की भाषा, साधु संतों की सरल और सहज भाषा जो लोगों के समझ में आसानी से आ जाए। बच्चों, आज का वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। बच्चों, अगले वीडियो में हम साखी में दिए गए और दोहे का व्याख्या समझेंगे और जानेंगे। धन्यवाद।